हेलो गाइज, वेलकम इनार ओडिट डेस्केशन और आज हम करेंगे अपना नेक्स लेक्चर जो कि हमारे फाइफ लेक्चर हो चुके हैं करते हैं कि whether we can accept this audit or not, उसके बाद हम audit को plan करते हैं, एक agreement बनाते हैं, client और हमारे बीच में उसके अंदर सारी terms and condition लिखे जाती हैं, उसके बाद जिसको terms of engagement letter भी बोलते हैं, जो कि standard on auditing 200 है, जो कि मैं आज आपको करवाँगा, उसके बाद audit को plan करते हैं, फिर उसके audit को execution stage पजात risk of material misstatement, materiality, ये सब क्यों चाहिए, मैंने आपको ये बताया था, क्यों चाहिए, किसी number को कितना check करना है, substantive testing, sampling में ये help होता है, ये मैंने आपको previous lectures में बताया था, objective of audit, quality of audit, standard on auditing 200 के अंदर हमने discuss किया था, और आज हम करेंगे acceptance of audit engagement, मतलब मेरा ये समझ लो, आज की वीडिय start होती है, आपने client का risk assessment कर लिया है, अब आपको ये पता चल गया है कि हाँ, हम इस client का audit करने वाले हैं, अब आपको एक agreement बनाना है, जिस agreement के अदर आप terms and condition लिखोगे, और client उसको sign करेगा, ताकि आपका एक legal agreement बन जाए, काम करने का, audit करने का, तो इस पे हमारे एक standard बना हु आपको 150 emails का सर मैंने आज reply किया है, I think this is a very good thing कि मैंने 150 emails का within 2 hours आपको reply किया है, उसके बाद जो हमारी last video थी, कि जिन जिन students को, IPCCC or CA final के students को, अगर अपना attempt, first attempt में निकालना हो, if they want to clear their exam in first attempt, they can connect with me personally, I will guide you, I will आपकी query sessions आपके साथ individually लूँगा, either on Skype, on calls, on personal meeting, things कैसे भी करके, मैं खुद question paper set करूँगा, जो कि मैं आपको send करूँगा, उसके बाद आपने answers लिखेंगा, आप मुझे वापस बेजेंगे, आपको मैं उसके अंदर आपकी weakness बताँगा, बताँगा कि आपको कहां पे क्या scope of improvement है, आपको कहां काम करना है, उसके बाद आपक आपको जो भी, जितने भी students मेरे साथ YouTube पे सर connected है, आपको सर पूरा video lectures YouTube पर मिलेगा, still I want to maintain a list कि कितने students मेरे साथ यहां पर connected है, तो आपको क्या करना है सर, आपको अपनी details मेरे को email करनी है, cagoyalkapil at gmail.com पर, आपको देखो एक इस तरह से detail बनानी है अपनी, या तो Excel sheet में ब पर जी आपको अपना नाम बताना है, जैसे मैंने एक formal, आपको एक example के लिए बनाया है, name आपका जैसे couple girl, मेरा नाम हो गया, आपका level, आप IPCC मेरे सी फाइनल में हो, group past, अगर आपने कोई group past किया हुआ है, जैसे IPCC में हो तो first group या second, first whatever you past, otherwise not applicable, आपका attempt कब है, क्या आप coaching ले रहे हो, yes or no, आपकी contact details सर, आपका mobile number so that we can connect with each other, आपकी email ID, आप कहां के रहने वाले हैं, city, और आपका full address so that I can send you my book of auditing, full address सर मुझे आपको अपनी book भेजने के लिए चाहिए, और क्या आप मेरे से personal consultancy चाहते हैं, yes or no, तो सर ये detail हर student भेज सकता है, जो भी CA IPCC audit किता है, से कर रहा है, सर हम आपको detail क्यों भेजें, अगर हम आपसे personal consultancy नहीं ले रहे तो, सर इसके बावजूद भी ऐसा कुछ होगा, काफी notes होंगे, बाकी सारी चीज़े होंगी, जो मैं आपको email कर दूँगा, और कुछ भी अगर मुझे लगेगा कोई amendments से related बात हैं, हो आपको email पर मिल जाएंगी, इसलिए आप अपने details भेज सकते हैं, second purpose सर इसका है, जब आपका exam हो जाएगा, जब आप CIPCC audit किलियर कर लोगे, तो मुझे पता रहेगा कि सर मेरी इन videos की वज़े से कितने students को help हुई है, तो सर परपास आपको किलियर है, सर इसकी fee और बताओ क्या होगी तो सर स्टार्टिंग fee हमने रखी है, 1500 रुपीज, जिसके अंदर आपको साराद सब कुछ provide किया जाएगा, अब हम चलते हैं मुद्दे पर, सर, I hope आपको ये चीज़े समझ आ गई हो, अगर आपको format अगर आप नहीं लिखा है, तो आप एक बर दुबारा देख लिजिए, और उस format को फटा-फट अपनी notebook में लिख लिजिए, कि आपको क्या-क्या मुझे send करना email पर, आपका नाम, आपका level, group, attempt, coaching, आप ले रहे हैं नहीं contact detail, email id, city, full address, want, personal consultancy और not, कहां भेजना है, cagolcapil.gmail.com पर, फिर हम उसके बाद आगे बात करेंगे, आज का हमारा topic है सर, आज का हमारा, जो topic होगा वोगा कि अब हमें client का एक agreement बनाना है, हमें हमारा audit start करना है, लेकिन उससे पहले हम एक agreement बनाएंगे, कि भहिया, audit engagement letter बनाना है, कि आपने, client ने हमारे साथ काम करना है, हमने client का audit करना है, तो उसके लिए हमें क्या करना है, सर, कुछ बाते, अब आपको सिर्फ सुनना है, इस वीडियो का हम कैसे conclude करेंगे, इस concept को बहुत important है, सबसे पहले मैं आपको practically बताऊंगा, कि audit engagement letter क्या होता है, उसके अ ICI की book के अंदर जो चीजे हैं, वो मैंने आपके लिए बनाई है, वो मैं आपके साथ share करूँगा, third, मैं आपको एक real audit engagement letter का format आपको दिखाँगा, और उसको अच्छे से in detail discuss करेंगे, आप इस वीडियो में ये बिल्कुल भी मत सोचेगा, सर, ये वीडियो थोड़ी lengthy है, सर और आपको आखरी तक पसंद आएगी, चले सर, अब मैं स्टार्ट करता हूँ, standard on auditing, essay 210, audit engagement letter, सर, ये audit engagement letter क्या होता है, सर, जब भी हमें किसी नए client का audit हमें मिलता है, तो एक chartered accountant को, एक CFM को, एक engagement letter बनाना पड़ता है, उसके अंदर वो सारी terms and condition लिखती है, और फिर उसके की terms and condition होती है, सबसे पहले वो लिखता है, मैं आपको एक, सिर्फ, example बता रहा हूँ, उसके अंदर इस तरह की terms and condition होगी, कि हमारा जो client है, जो हमारा client है, वो financial statement को बनाएगा, as per financial reporting framework, ये financial बनाने की responsibility, client की है, ये हम agreement में लिखेंगे, otherwise बाद में कोई भी दिक्कत आ सकती है, और उसमें लिखेंगे कि this is your responsibility, आप बनाएगे as per financial reporting framework, सर ये financial reporting framework क्यों लिख रहे हो, क्योंकि सर financial को तो उसी हिसाब से बनाना पड़ेगा न, जिस हिसाब से हमारे accounting standards, हमारे low and regulations बोलते हैं, तो हम कहते हैं कि भया, आपकी accounting होनी चाहिए as per accounting standards, as per all the low and regulations, तो ये एक पहली condition हो maintain होता है, आपका business चलता है, audit करने के लिए, ठीक है जी, ये हम लिखेंगे, तीसरा हम बोलेंगे कि आप हमें सब कुछ बताओगे, मैं एक ही point में काफी चीज़े cover करने की कोशिश करोगा, सब कुछ बताओगे, सब कुछ क्या बताएं सर, अगर आप कहां कोई fraud हुआ है, त मैं को पूरा हक होगा, इन सब बात होगा, मैं अगला point, मेरी जो audit report होगी, जो मैं audit report बनाऊँगा, उसके अंदर मैं आपको absolute assurance नहीं दूँगा, मैं आपको reasonable assurance दूँगा, क्यों, क्योंकि मैं 100% audit नहीं कर सकता, बिल्कुल ठीक बात है, मैं अपना audit करूँगा, as per standard on auditing के नहीं दिखाँगा, लेकिन, अगर आपकी company ने कोई fraud क्या हुआ है, तो अभी एक amendment आये audit के अंदर, तो वो fraud की detail मेरे को central government को देनी होती है, या किसी authority को देनी होती है, तो मैं उनको दूँगा, जो की breach नहीं कहलाएगा, क्योंकि मैं ये professional conduct, as a professionally, जो low and regulations है, उस दाइरे में म आपकी supporting share कर रहा हूँ, किसी third party के साथ, तो ये agreement के अंदर लिख्योंगी, तो ऐसे सर पूरा 15-20 points होते हैं agreement के अंदर, जिसके अंदर auditor की responsibility, client की responsibility, और सारी बाते लिख्यों होती हैं, और दोनों party sign करती हैं, ये तो हो गया, कि एक agreement होता है, और agreement के अंदर क्या include होता है, अब मैं कुछ और आगे बाते करता हूँ, अब सर आपने agreement बना दिया, आपने agreement client को दिया, और आपने का sir इसको sign करो, client ने वो agreement पढ़ा, और client ने आपसे request की, कि sir, जैसे मेरा नाम Kapil है, मैं किसी client का engagement बनाया, मैंने engagement letter बनाया, वो बोलते है, sir Kapil sir, can you change these two terms, मैंने का sir, which two terms you want to me change, we want to add a single line, मैंने का what, what you want to add in this engagement letter, client कहता है sir, sir, आपने कहा है, you can check anytime all the vouchers, supports, confirmation, discussion, हम चाहते है, we just want you don't send any external confirmation to our bank and debtor, मतलब, client ने बोला, कि आप सिर्फ confirmation मत सेंड करना, banks को and debtor को, मैंने का, अच्छा, क्यों, तो जब भी ऐसी कोई term and condition आये, कि client आपको आपके engagement letter के अंदर को change करने के लिए बोले, तो आपको reasonably check करने होगी, कि क्या ऐसा करना ठीक है, क्योंकि अभी तक engagement letter sign नहीं हुआ है, आप और client के बीच में एक agreement नहीं हुआ है, तो आपको देखना balance sheet में, और आपको कह रहा है कि आप confirm मत करो, आपको कहीं ना कहीं एक शक किसुई आपकी, घूम जानी चाहिए, कि मेरे को confirmation के लिए मना कर रहा है, that means कहीं ना कहीं कुछ गडबड है, आपको client को बोलना होगा, sir नहीं, मैं सारी confirmation लोगा, और इस तरह की कोई भी terms, मैं अपने agreement में नहीं डालोगा, client बोल सकता है, sir ठीक है, फिर हम आपसे audit नहीं करवाएंगे, आप कहेंगे, जैशीरी राम, वाहे गुरू, हम आपका audit नहीं करेंगे, ठीक है, आप अपना audit agreement वहीं पे छोड़ देना, उस company का audit, accept मत करना, समझ में आई मेरी बात, अगर आपको कोई ऐ ऐसी terms and conditions change करने के लिए बोले, जिसकी वज़े से आपकी audit opinion पे फरक आ सकता है, देखें कितनी layman language में आपसे बाते कर रहा हूँ, audit opinion पे अगर आपको फरक आ सकता है, तो आप उस audit को accept नहीं करेंगे, पहला point आपको समझ आए, ठीक है जी, अभी तक situation थी कि आपका engagement letter sign नहीं ह हुआ है, दूसरी बात, engagement letter sign हो गया, आपने audit start कर दिया, उसके बाद management को restrictions लगा रही है आपके पर, क्या आप ये नहीं करोगे, वो नहीं करोगे, वो नहीं करोगे, तो उस case में क्या होता है, सर जो हम अपनी audit report देने वाले होते हैं, उस report के अंदर हम disclaimer, अभी आपको नहीं स disclaimer, अगर हमें कुछ ना मिले तो, तो हम disclaimer of opinion देते हैं, वो आपको बाद में समझ आएगा, तो हम अपनी audit report के अंदर उसको अच्छे से दिखा देते हैं, और हम report करते हैं, किसको report करते हैं, सर, management को, और those charge with governance को, सर, ये management and those charge with governance क्या होता है, सर, management होती है, जो policy and procedures को apply करती है, day to data काम में, those charge with governance होते हैं, सर, simple terms में बता रहा हूं, detail में में जाना, those charge with governance होते हैं, जो policy and procedures को बनाते हैं, हो frame the policy and procedures, I hope आपको बात समझ आई, तो हमें communicate करना पड़ेगा, इन सब को, ठीक है जी, अगर हमें कोई भी fraud मिलता है, तो हम client के data को, as per law and regulation किसी third party को दे सकते हैं, ये को professional misconducting नहीं होगा, इसको engagement letter में लिखना है, आगे बात करते हैं, सर, standard on auditing के साफ से हम audit करते हैं, बिलकुल करते हैं, सर, अगर कोई law and regulation, कोई दूसरा law and regulation बोलता है, कि आपको ये काम इस तरह से करना है, तो उस situation में क्या करें, सर, हमारा standard on auditing बोलता है, कि आप इस काम को ऐसे करो, लेकिन जिस company का हम audit कर रहे हैं, उसके उपर को special law and regulation लगता है, वो बोलता है, कि आपको ये काम ऐसे करना है, मतलब standard on auditing और law के बीच में similarities नहीं है, उस case में आपको क्या करना है, आपको जो special law and regulation है, उस case आप से काम करना है आपको, आपको अपने audit report के अंदर change कर देना ह कि हमने ये audit इस हिसाब से किया है, क्योंकि we have a special law and regulation for this type of industries or companies, और वहाँ पे आपको अपनी audit report के अंदर एक line change कर देना है, वो line क्या change करना है सर, हम audit report के अंदर लिखते हैं, कि हमने हमारा audit standard on auditing के हिसाब से किया है, और इन सब चीजों के हिसाब से किया है, वहाँ पे हम change कर देंगे, we are conducted our audit, accordance these these law and we are not followed, our standard on auditing, बात समझाई, अभी तो सर हमें कुछ याद ही नहीं हो रहा, आप बस बोलते जा रहे हो, आपको समझा रहा है सर, कोई ऐसी चीज़ जो आपको आपको याद करने के लिए भी नहीं बोल रहा हूं, और याद करना भी मत, सर अभी हम read करे आगे जाएंगे, we have lots of things in this, तो अगर आपको याद नहीं हो रहा है, आप remember नहीं कर पारे, कोई दिक्कत नहीं है, लिखना भी मत, आप सिफ सुनो, कि आपको समझ आ रहा है क्या, तो अगर कुछ भी low end इसके बीच में different होता है, तो हमारी audit report के अंदर change कर देंगे, last and final point, discussion का हमारी audit report का एक format बना हुआ है, audit report का एक format बना हुआ है, अगर कोई low बोलता है कि भाया, आपको अपनी audit report इस हिसाब से बनानी है, तो ठीक है हम बना देंगे, और इसी तरह से हम line change कर देंगे, कि हमने हमारी audit report इस हिसाब से बनाया है, standard on auditing को follow नहीं किया है, तो sir मैंने जो अ प्रक्स है, वो मैं आपको दिखाऊंगा, then we'll move to a real engagement letter, तो चलिए sir, screen पे मैं आपको लेकर चलता हूँ, लीजे, तो sir, essay 210 बोलता है, agreeing the terms of audit engagement, आप agree होना है किसको management को, auditor को, audit engagement पर, so सबसे पहले sir, क्या होता है, ये देखिए sir, कुछ pre-condition होती है, audit की, sir, ये pre-conditions क्या होती है sir, pre-conditions होती है, कि financial statement management बनाएगी, management हमें हर record को चेक करने देगी, तो पढ़ते हैं, तो pre-condition for an audit, ये हमेशा satisfy होनी चाहिए, agree करने से पहले, whether management to use acceptable financial reporting framework, क्या management financial reporting framework को follow करती है, financial reporting framework का accounting standard, revise schedule 6, जिसके सापसे आपके financial बनने चाहिए, acknowledgement by management of its responsibility, management की responsibility होगी, क्या, पहला तो वही same point है, financial statement as a financial reporting framework, internal control, so that financial statement should be free from fraud and error, इसका मतलब क्या है sir, internal control, इसका मतलब होता है, कि जो financial statement बनते है न, उसके उपर financial internal control होने चाहिए, जैसे कि, अगर कोई भी नया बंदा join करता है, तो उसके joining letter को CEO sign करेंगे, तो ये एक control हो गया, मेरे किसी financial statement के उपर, financial statement के किसी terms के उपर, तो ये management की responsibility होगी, उन सबको maintain करना, follow करना, they provide, यहाँ पर provide नहीं आरा sir, provide आएगा, they provide auditor with all the access to information, हमें सब देंगे, additional information, जो भी हमें चाहिए, unrestricted access to person if necessary, हमारे जितने भी auditor, जो भी हमारे team के बंदे होंगे, उनको unrestricted access देंगे, ये नहीं कहेंगे, आप ये देख लो, वो देख लो, ये मत देख लो, हम जो मन करेगा, वो करेंगे, तो these are preconditions, basic 3-4 जो चीजे होती है, जो audit करने के लिए बहुत जरूरी है, these are my preconditions, audit engagement terms, क्या terms होती हैं sir, हमारे letter के अंदर, objective of audit, what is our objective, हम opinion देते हैं, on what, financial statement पे, कैसा, reasonable assurance का, whether financial statement are true and fair view or not, this is my objective, scope of audit, आप बस इसी के अंदर मैंने पहले मीं cover कर दिया, scope क्या होगा, कि हम statutory audit कर है, financial पे सिर्फ opinion देंगे, हम future के ओपर कोई opinion नहीं देंगे, responsibility of management and auditor, responsibility मैंने आपको अच्छे से बताई दिया, sir, एक pose ले रहा हूँ, I won't some water, responsibility of management and auditor, ये मैंने आपको verbally बताया था, identification of financial reporting framework, ये भी management की responsibility है, कि आपके financial किस framework के हिसाब से बनेगे, sir, example दे सकते हो, बिलकुल दे सकते हैं, insurance company के financial अलग हिसाब से बनते हैं, electricity के अलग से बनते हैं, तो आपने पढ़ाया न, ये IPCC's Eigen Group में, अकाउंट्स में, तो these type of financial reporting framework, reference to expected form and content of report to be issued by the auditor, हम बताएंगे कि भाईया, जो हमारा form होगा, content होगा, audit report का, वह ये होगा, low and regulation prescribed terms, then no need for the separate return agreement, except that management acclore is the same, अगर कोई भी low and regulation बोलता है, कि आपको ये cover करना है, वो cover करना है, ठीक है भाईया, बहुत से low, बहुत सी चीजे बोलती है, हमें हर चीज पर agreement में लिखने की जरुरत नहीं है, हाँ, management ये लिख दे कि you will follow all the controls, और उस पर sign कर दे, sorry, all the low and regulations, लेगिन आगर कहीं पर इम मना करती है, तो हमें देखना होगा, तो basic बात है थी सरी, ये कुछ भी नहीं था यहाँ पर, उसके बाद, auditor को अपना audit नहीं accept करना है, अगर ये condition satisfying ना हो, तो मतलब, अगर client बोल दे, भाया हम आपको ये documents नहीं देंगे, हम आपको कोई भी access नहीं देंगे, तो ठीक है सर, हम आपका audit नहीं करेंगे, क्योंकि अभी तक तो sign नहीं हुआ, ठीक है जी, prior to acceptance management impose limitation, ठीक है जी, आपको नहीं accept करना है, सर, अभी मैंने आपको बात बताई, ऐसे audit की जो नया audit आने वाला है, अब एक ऐसे audit की बात करते हैं, जो पिछले साल भी हमने किया था, और अब आने वाले सालों में भी हम ही करने वाले हैं, तो before completing audit, if the client requests the auditor to change the terms that convey lower assurance, ये मैं आपको समझा देता हूँ, थोड़ा सा, सर, अगर आप recurring audit कर रहे हो, मतलब इसले साल भी audit आपने किया था और इस साल भी, अब आपको client बोलता है कि ये change कर दो, वो change कर दो, तो आप देखो कि client जो बोल रहा है, वो ठीक है, क्या normal है, तो कर दो, otherwise मत करना, तो वही बोल रहा है, कि अगर client आपको request करता है किसी चीज़ के लिए, और आपको वो उस चीज़ से lower assurance मिल रहे है, तो आप देखो कि justification क्या है, change करने का reasonable है या नहीं है, अगर है तो आप agree कर अगर नहीं है, तो if management does not permit original engagement, then withdraw from the engagement, communicate to those charges with governance and members, ये बात मैंने आपको बता दीती है, आगे चलते हैं सर, additional consideration के अदर क्या आता है, कि आपको सारे financial reporting standards are in conflict with law, अगर लो के साथ अलग है, जैसे मैंने आपको बताया था, लो रैसे अलग अलग बात कर रहे है, तो management से discuss करो, और अ additional disclosure in financial statement or amendment to standard if possible है, तो कर दो, otherwise अपनी report के अंदर change कर दो, ठीक है जी, और एक और point सार, वो यहाँ पे covered नहीं है, वो मैं आपको, हाँ मैं आपको बता चुका हूँ, कि अगर आपका essay, आपका audit report का format अलग है, और को लो आपको दूसरा format follow करने के लिए बोल रहे है, तब उसमे illustration of engagement letter, ये देखो, एक auditor ने बनाया और लिखा board members को भेजा, अब आप देखना है, इस से आपके सारे concept के लिए रहोंगे, board को लिखा, जर address लिखा, क्या लिखा, कि we audit this financial, मैं आपको पूरा read नहीं कर रहा हूँ, इसलिए मैंने पहले महनत कर लिए है, we audit the financial statement of the company, period, beginning April to March, ठीक हम, ठीक है जी, ओन्दा financial statement, उसके बाद क्या बोल रहा है, किस पर opinion देंगे, true and fair view पे, in confirmative with the principal accounting principle generally accepted in India, और बोल रहा है कि adequate internal financial control system over financial reporting आपको follow करना है, I को फर्मे मतलब client के responsibility है, we will conduct our audit as per standard on auditing issue by ICAI, we will comply with all the ethical requirements, we will plan and perform our audit and to obtain reasonable assurance about whether the financial statement are free from material misstatement, जो चीज़े हमने पहले की है, then we, वो बोल रहा है, an audit involved performing procedure to obtain audit evidence, तो सर, ये सारी बाते हम discuss कर चुके हैं, तो इस, सर, पूरा करवा दो, प्लीज, ऐसे जल्दिल्दी मत करवाओ, ठीक है, तो मैं करवा देता हूँ आपको, दुबारा से, मुझे लगा मैं जल्दी जा रहा हूँ, सबसे पहले, auditor अपनी responsibility बता रहा है, we will conduct audit in accordance with standard on auditing issue by the ICAI and deemed to be prescribed by the central government, blah, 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 we will comply with all the ethical requirement about whether the financial statement are free from material misstatement, an audit involved performing procedure to obtain audit evidence about the amount to be disclosed in the financial statement, the procedure selected depends on the auditor judgment, including the assessment of the risk of material misstatement, of the financial statement, अब मैं सर आपको बैस से बताता हूँ, अगला पैरा, auditor अपनी responsibility बता रहा है, कह रहा है कि हम evaluate करेंगे accounting policies को, बिलकुल करेंगे सर, हम आपको absolute assurance नहीं दे सकते हैं, due to inherent limitation of audit मैंने आपको बता दिया था, और वो कह रहा है कि, our audit will be conducted on the basis that management and those charged with governance, acknowledge and understand they have the responsibility, अब यहाँ प management की responsibility की बाते करेंगा, उपर उसने खुद की बता दी कि हम क्या क्या करेंगे, now we will explain management responsibility, कह रहा है, you will prepare the financial statement that will give it true and fair view as per the standard on auditing, you will comply with the all the accounting provision of 23 companies at 23, you will properly maintain of accounts and other matters connected with, connected therewith, you will prepare your financial on the basis of going concern, you will follow all the accounting standard, you will follow all the, your selection of accounting policy and applying them consistently, these things we also study in accounts, you will properly take care of adequate accounting records, तो these are the management responsibility, क्या आपको internal control को follow करना है, you will inform us, you will inform us, management को बोल रहा है, you will inform us all the pending litigations, all the foreseeable losses, कोई भी ऐसा amount जिसको transfer करना है, investor education protection fund में, कोई भी fraud, अगर कोई भी director का disqualification हो रहा है, you will inform us, तो मतलब सब कुछ management को बोल रहा है, कि these are your responsibility, हम अब बता रहा है कि हमारे कुछ rights है, you will provide me, what, access at all the times, हर जगे मैं कुछ भी check कर सकूँ, access to records for all the subsidiaries की accounts पर, access to reports, तो जो हमने theory में बढ़ा था वही है, हमें आप additional information प्रोवाइड करोगे, जो भी हम request करेंगे management से, तो these are the rights of auditor, unrestricted access, all the required supports to discharge my duty, ठीक है जी, तो कह रहा है, मेरी रिपोर्ट जोगी, as per provision of 2013 act, तो these are the basic things, which they covered in the engagement letter, then sign, name of the member, designation, name form, date, place, तो सर इस तरह से ये engagement letter बनता है, जिसके अंदर ये terms and conditions cover होती है, तो एक बर quick revise करते हैं, अब आपको mind में कुछ चीज़े बैठेंगी, engagement के अंदर preconditions क्या होती है, management की responsibilities, कि management books of accounts prepare करेगी, management मेरे को, मैं जो भी मांगूँगा, वो सब देगी, write and access देगी, सब कुछ, all the responsibility of management, second, responsibility of auditor, कि मैं अपनी इसको मैं किसी third party को तब ही दूँगा जब low and regulation कहेगा, third, auditor के rights, जो हमने निचे discuss किये थे, और फिर उसका audit report का paragraph, then sign, तो this is my standard on auditing 210, आपको कैसी लगी video, please comment में बताएं, हम आगे चलेंगे, और जिन-जिन students को मैंने detail देने के लिए बोला है, please अपने details दीजिए, so that you will get a better result, तो मैं आपको दुबारा से दिखा देता हूँ, कि आपको details किस format में देनी है, name आपको देना है, आपका level, group, attempt, coaching, contact detail, email id, city, full address, whether you want personal consultancy or not, और आपको send करना है, cagolcapilet.gmail.com पर, ओके सर, I hope आपको वीडियो पसंद आई हो, comment करना ना भूलें, और अगर आपने channel को subscribe नहीं किया है, तो वो भी कर लीजे सर, bye bye, take care.